जय माता दी दोस्तों, jadui totke में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि Nag Panchami का त्यौहार साल 2024 में कब मनाया जाएगा और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। साथ ही हम आपको बताएंगे कि Nag Panchami का क्या महत्व है और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या है। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में Nag Panchami का विशेष महत्व है। सावन माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को Nag Panchami का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन नाग देवता की पूजा अर्चना की जाती है। आपको बता दें कि Nag Panchami के दिन नाग को दूध से स्नान भी कराया जाता है। इस दिन नागों के दर्शन करना बेहद ही शुभ माना जाता है। मान्यता के अनुसार Nag Panchami के दिन नाग देवता की पूजा करने से व्यक्ति को नागों का भय नहीं रहता है। साथ ही जिन लोगों की कुंडली में काल सर्प दोष है, उन्हें भी इस दिन व्रत रखकर नाग देवता की पूजा जरूर करनी चाहिए। दोस्तों, नाग भगवान शिव को बहुत अधिक प्रिय हैं और सावन मास भगवान शिव को समर्पित है। ऐसे में सावन माह में Nag Panchami के दिन नाग की पूजा करने से भगवान शिव शंकर बेहद ही प्रसन्न होते हैं। आपको बता दें कि Nag Panchami के दिन हो सके तो व्रत धारण करें। आप पूजा के एक दिन पहले चतुर्थी तिथि में एक समय भोजन करें और पंचमी को व्रत करें। रात में पूजा समाप्त होने के बाद आप भोजन ग्रहण कर सकते हैं। आप पूजा के लिए Nag Panchami के दिन एक लकड़ी की चौकी लें और कच्चे कोयले से नाग देवता का चित्र बनाएं या फिर मिट्टी से नाग देवता की मूर्ति बनाएं। इसके बाद नाग देवता की पूजा करें। नाग देवता को हल्दी, दूध, सिंदूर, अक्षत और पुष्प चढ़ाएं। कच्चे दूध में घी और चीनी मिलाकर नाग देवता का अभिषेक करें। सेवई या मीठे चावल का भोग लगाएं, धूप दीप जलाएं और Nag Panchami की कथा सुनें और आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। चलिए अब जानते हैं कि साल 2024 में Nag Panchami का त्यौहार कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि Nag Panchami 9 अगस्त 2024 दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी और पंचमी तिथि की शुरुआत 9 अगस्त 2024 की तड़के बारह बजकर छत्तीस मिनट पर होगी और पंचमी तिथि की समाप्ति 10 अगस्त 2024 की तड़के तीन बजकर चौदह मिनट पर हो जाएगी। और Nag Panchami के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 9 अगस्त की सुबह पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि दो घंटा चालीस मिनट की है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।